विश्व भर के योग प्रेमियों को मेरा नमस्कार। ये हम सब के लिए आनंद की बात है कि आज विश्व भर में ज्यादा से ज्यादा लोग योग को अपना रहे हैं, योग से जुड़ रहे हैं। युवा हो, बुजुर्ग हो, महिलाएं हो, बच्चे हो, योग सबके जीवन का हिस्सा बनता जा रहा है। इसका एक कारण यह है कि योग सरल है, सहज है और सर्वसुलभ है। यानी आसन और प्राणायाम को इसे सीखना एकदम सरल है। हर आयु वर्ग का व्यक्ति अपनी क्षमता के अनुसार सहजता से कर सकता है और इन्हें करने के लिए किसी विशेष व्यवस्था की आवश्यकता नहीं है, टूल नहीं चाहिए, इक्विपमेंट नहीं चाहिए, सिर्फ एक छोटी सी जगह चाहिए। वो आसानी से इसे कर सकता है, यानी सर्वसुलभ है। योग भारत के ऋषि मुनियों की महान परंपरा की विश्व को महान then है, विश्व को दिया गया एक अनमोल उपहार है। योग बिना किसी खर्च के केवल फिटनेस ही नहीं, वेलनेस के भी गारंटी देता है। योग रोग मुक्ति के साथ-साथ भोग मुक्ति का भी मार्ग है। योग जोड़ता है मन, शरीर, बुद्धि को जोड़ व्यक्ति के अंतर्द्वंद और तनाव को खत्म करके आनंद देता है। व्यक्ति को परिवार और समाज से जोड़ता है, आपसी स्नेह और ममभाव पैदा करता है। ऐसे ही समरस समाज शांतिप्रिय राष्ट्र का निर्माण करते हैं और ऐसे राष्ट्रों से ही एक सौहार्द और सद्भाव से पूर्ण सुंदर विश्व का निर्माण होता है। यानी योग मैं से हम, अहम से वयम, व्यक्ति से समष्टि की एक यात्रा है। आज व्यक्ति आधुनिक जीवन शैली से उपजी हुई अनेक समस्याओं से ग्रस्त है। तनाव, अवसाद, डिप्रेशन, मधुमेह, डायबिटीज और उच्च रक्तचाप, ब्लड प्रेशर जैसी अनेक बीमारियां अंदर ही अंदर व्यक्ति को मार रही है। योग में इन सभी बीमारियों से बचने का समाधान है। योगाभ्यास तनाव से मुक्ति पाने और मन को प्रसन्न व शांति रखने में बहुत मददगार है। दिन भर की थकावट के बाद अगर पानी से हम हाथ मुंह धो लें तो कैसे ताजगी महसूस होती है। इसी तरह से आपाधापी दौड़ धूप के बीच थोड़ा सा समय भी प्राणायाम या कुछ देर शवासन या थोड़ा हाथ पैर हिला करके सांस लें, थोड़ा रिलैक्स कर लें, तो कैसी नई ऊर्जा आती है। मानसिक तनाव के बीच योग, मानसिक तनाव के बीच योग मन की शांति है। उद्वेग और द्वंद्व के बीच योग अपने आप में ध्यान है। अतिरेक के बीच योग संयम और संतुलन है। योग निराशा को आशा और विश्वास में पलटता है। योग भय से अभयम की एक यात्रा भी है। तनाव के बीच जिंदगी कैसी होती है? जैसे बहुत बड़े-बड़े पहाड़ है, ऊपर एक भी पेड़ पौधा नहीं है, पत्थर ही पत्थर नजर आ रहे हैं, लेकिन पहाड़ों के बीच से कोई शांत सा झरना बहता है। तनावपूर्ण जिंदगी में योग भी उस झरने जैसा एक प्रवाह है। योग उम्र, लिंग, जाति, पंथ, धर्म और राष्ट्रों के बंधन की सीमाओं से परे है। मुझे खुशी है कि योग की लोकप्रियता वैश्विक स्तर पर बढ़ रही है। आज जब अधिक से अधिक लोग योग को अपने जीवन का एक अहम हिस्सा बना रहे हैं, तो योग शिक्षकों की मांग बढ़ रही है। आज हमारी चुनौती है प्रशिक्षित योग शिक्षकों को तैयार करना, जो योग के प्रति इस लगाव और उत्साह को सही मायने में आगे बढ़ा सके और विशेष रूप से युवाओं को इसके लिए प्रोत्साहित कर सके। आप सब योग प्रेमियों को मेरी तरफ से बहुत बहुत शुभकामनाएं।